जी बिसमिल्लारामान रहीम अब हम इसके अंदर देखने वाले हैं रेंडम फोरेस्ट अल्गोरिफम भी देखेंगे यह कब मार्जे वजूद में हमने पिछले लेक्षर में देखा कि हमारे पास बूस्टिंग का कॉनसेप्ट था अड़ाप्टिब बूस्टिंग जिसको एड़ा बूस्ट भी लोग कह देते हैं यहां पर रेंडम फरेश्ट है वह आया था 1996 में आप में से काफी लोग तब पैदा भी नहीं हुए होगे या काफी लोग तब स्कूल जा रहे होगे सो हमारे पास वराइटी है तो 1996 में आया था ADA बूस्ट अगर मैं इसकी बात करू रेंडम फॉरेस्ट के इस इस अल्गरेथम जो आपके पास आया था 2001 के अंदर 2001 के अंदर यानि के 21 सदी का मॉडल है यह ठीक है अब ब्राइमन यह लेके आया था मॉडल लेके आये थे मैं कहूंगा विश्ट गिव रिस्पेक्ट बेश्यक अपनी जुबान है यहां पर तो खेर सिदह कहते हैं आथर का नाम यह था यह बैगिंग अप्रोच के उपर काम करते हैं बैगिंग मैंने आपको कल भी बताया था दुबारा मैं समझा देता हूं ताकि आपको और समझा जाजा इसकी बैगिंग क्या होती है आपके पास एक डेटा सेट है लाइक दिस यह आपका पूरा डेटा है आप इसको छोटे-छोटे सबसेट में तोड़ते हैं और यहां से डिसीजिजन ट्री हर सबसेट का सेपरेटली निकाल था ठीक है पैरलल फैशन के अंदर सही हो गया and you go forward with the analysis अब यहां पे अगर आप घौर करें बैगिंग के अंदर boosting के लिहाज से क्या फरक आता है बड़ा एक simple सा फरक है वो sequential है boosting बैगिंग जो है आपके पास this is parallel fashion parallel जब कोई चीज चलती है parallel fashion में computation आपकी speedy होती है मिसाल देता हूं आपको parallel computation या parallel computing जो है ना this is one of the terms जो cloud computer में use की जाती है आप एक process को बड़े कोच चोटे चोटे टुकडो में तोड़े और अगर आपका क्या ख्याल है क्योंकि आपने एक ही decision को आगे लेके जाना है एक decision tree को so that is why we are using this term parallel computation here इसकी वज़ा कहा है पहला ही जवाब इसका यह होगा कि इसमें जो computation होगी वो speedy होगी as compared to Ada Boost simply क्यों क्योंकि यह parallel fashion में चल रही है अगर आपके चार core भी है system के तो आप चार process easily कर सकते हैं ठीक है अब आप इसको खुद से भी decide कर सकते हैं वो आएगा आपकी hyper parameter tuning के अंदर ठीक है we will see that अब यह subset और यह trees और यह सारा का parallel fashion में क्यों किया जाता है इस method को by the way अगर कोई IT से related है आप जारी बात है data scientist है सारे के सारे bootstrapping का बड़ा concept आपने सुना होगा क्यों जो bootstrapping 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 क्या होती है bootstrapping आप बता सकते हैं मुझे यहां पर अगर आप keyword लिखें दर इंटरनेट पे और bootstrapping को चेक करें कि यह क्या है आपको फिर एक छोटी से definition मिलेगी बड़ी heavy किसम की है वो अगर अपको आपको आपको नहीं मिलेगी पिर सहणी मिलेगी पिर आपको प्रॉड होगा क्यों कि वो तुम की हैं मुझे है तुम का आपको फिर सब्सेट्टिज आपको ख़्धशने पर कहते हैं मुझे किए अगर आपके सामने डेफिनेशन आई है तो आपको जो मैं भी चीज बता के अटाओं इससे रिलेटिड होगी वह बैगिंग के अंदर आपको बता देता हूं आपको समझ आड़े की एक डेटा सेट को रेंडमली छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड करके उसकी प्रॉसेसिंग करना ठीक है और यूजिली आईटी के अंदर आप छोटे से प्रॉसेस को स्टार्ट कर देते हैं और बाकियों को कहते हैं कि इसके तरीके से आगे चल जो ठीक है तो यहां पर जो मैंने इटरेशन्स ड्रा की है यह चार इटरेशन्स यहां पर चल रही है ठीक है यह ग्रोइंग ट्री है यहां से ट्री ग्रोग करना आगे लाइक दिस ठीक है लीफ नौट पेरेंट नौट जितनी भी मैंने आपको एक्जेंपल दी ती यहां से आगे ग्रोग करने चार के चार बूट स्ट्रेपिंग क्या करती है इन सभी को चार इससों या पांच इससों जितने भी आप बताएं उसमें डिवाइट कर देगी यू कैन सेट इस पैरामेटर सेकंड़ी उनको डिवाइट करने के बाद हर इटरेशन को सेपरेट आप डील कर सकते हैं पैरलल फैशन के अंदर अगर इसमें आप रिग्रेशन की प्रॉब्लम कर रहें तो आपके पास क्या होगा इन सभी का मीन आजाएगा आपके पास अगर आप किसी रिग्रेशन की प्रॉब्लम को डिल कर रहें तो यहां पे इसके मीन को कैलकुलेट करके आप फुर्दर आप बता सकते हैं कि रिग् की problem है you actually calculate the probability of these all four things और उनको आप collect करके एक point पे ले आते हैं and then you see the mean probability या आप उन सभी probability को एकठा कर लेते हैं with the help of different models और बकाईदा ये आप नहीं करते ये आपका machine learning का algorithm खुद बाखुद कर रहाता है जब psychic learning के अदा अंदर आप इसको deal कर रहेते हैं तो अब इसमें और adaptive boosting के अंदर क्या फरक आया एक तो parallel fashion का है एक sequential का है then the second thing is इसमें क्या होगा एक week learner नहीं improve हो रहा है यहां पर चार week learners इकठे इंप्रूव हो रहे हैं चार या चार से ज्यादा मतलब multiple week learners और जब यह multiple इकठे इंप्रूव हो रहे हैं वही चीज़ के core computation चल रही है यहां पर जिससे क्या होगा आपका overfit नहीं होगा model overfit क्या होता है कि noisy data को वो बीच में data consider करता है अब आप खुद सोचें जितना noise था इस data के अंदर वो सभी में आपस में डिवाइड नहीं हो गया तो अगर डिवाइड हो गया तो noise तो वैसे जाता रहा उसमें से तक्रीबन छोड़े चोड़े टुकुरों में बांड के हम separately उसको grow कर रहे हैं तो error के chances कम हो गए यानि के overfitting के chances कम हो गए ठीक है तो noise जो है आपका यहां पर कम हो गया इसका मतलब क्या है कि random forest can deal with noisy data अगर noisy data है तो यहां पर deal कर सकता है ठीक है अब आगे बात करते है अब इसमें एक और concept फिर आ जाता है अब अगर यह overfitting नहीं कर रहा यानि के यह noise को नहीं देख रहा ज्यादा noise को consider नहीं कर रहा तो possibility है कि यह underfitting की तरफ चला जाए कि train ही नहीं हो सही तरीके से क्योंकि हमने हर किसी में noise को divide कर दिया और automatically sample जब randomize हुआ है तो इसमें underfitting होने के chances हैं उसको कैसे remove किया जाता है उसको remove किया जाता है अगर आप पहले से preprocess data कर लें या आप इसके अंदर data जब डालें तो इसको different कि system की terms assign कर दें जो हम आगे पढ़ने भी वाले हैं terms का मैं नाम नहीं अभी लेता सिर्फ आपको बताने के लिए कि you can actually randomize this random forest और इसके अंदर दो तीन regularization की terms को आप use करके आप अपनी तरफ से data को underfit या overfit होने से बचा सकते हैं ठीक है और आपके model जो है वो optimum perform करते हैं बाइदावे overfitting एंडर fitting के chances हर model में होते हैं you have to optimize the hyper parameters to be on the same optimum level optimize algorithm को बनाने के लिए अच्छा एक और फरकिन में adaptive boosting क्या करते हैं वो सारे के सारे features all features एक ही ट्री में ले आता है ऐसे यहां पर क्या होता है आपके subset features के भी डिवाइड होते हैं जब sample आपने subset करने आपकी सिरफ rows नहीं divide होनी आपके features भी डिवाइड होने ठीक है मनलब सारे के सारे features एक में नहीं चले जाने आपके features भी इसके अंदर divide होने so few features in each अब यह कहां पर अच्छा perform करता है कहां पर बुरा दोनों चीज़े हम देखते हैं पहली चीज नॉइजी डेटा के अंदर अच्छा perform कर लेता है दूसरी चीज आउट layers है यानि के noise out layers ही होता है वो हो तो कोई मसला नहीं होता है इसे इतना इसके accuracy फिर भी अच्छी रहती है दूसरे algorithm किसी निस्पत तीसरी चीज यह fast है ठीक है अच्छे से मुराद में advantages बता रहा हूं ठीक है फास्ट है तो जब आपका data आपने fast करना हो तो उसके लिए है अब देखने को लग रहा होगा यह तो चार-चार decision tree बना रहा है यह तो slow होना चाहिए ऐसे ही है न देखने को यह लग रहा है लेकि यह आप एक एक computer के एक core को एक चीज असाइन कर सकते हूं ठीक है अब इसका एक बड़ा problem यह है कि इसके hyper parameters बहुत ज्यादे है इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपने accuracy लेनी है ना किसी भी model से उसकी tuning parameters हमेशा ज्यादा हूं ठीक है मैं बड़ा आपको ना to the point चीज़े बता रहा हूं ताके वो क्या कहते हैं उसे कि problem ना हो आपको समझने के लिए कौन कौन सी चीज़ें यहां पे हमने देखनी है और कौन सी skip करनी है अच्छा जी hyper parameter जो इसमें consider करने सबसे पहला मैं यहीं पर इस वेड़ा से लिख रहा हूं क्योंकि यहां प्याइपर पेरामिटर ट्यूनिंग की बात हुई है सबसे पहला number of features दूसरा number of trees अच्छा मुझे बात बता है number of trees आप डिसाइंट करेंगे तो number of सब्सेंपल्स भी तो डिसाइड होगे ना सेम ही क्या ख्याल है क्योंकि हम स्टार्ट से सब्सेंपल्स यहां ट्री को दे रहे हैं तो number of trees और number of some samples सेम चीज़ है फिर आगे maximum depth of tree कि इतनी depth होनी चाहिए maximum एक ट्री की अब इसके बाद एक एक और पर मेंटर है कि हर लीफ नोड के अंदर कितने number of samples at the end बचने चाहेंगे ठीक है so that's another hyper parameter कि कितने samples बचेंगे हर लीफ नोड के अंदर before and after so यह हम दुनों चीज़ें चेक करेंगे और इसके इलावा इसके और भी काफी hyper parameters है लेकिन यह तीन जो है basically यह बहुत important है बाकि आप जब advanced level पर जाएंगे then you can actually learn when you are inside the random rest algorithm और कभी आप इसको लगाएं तो कब use नहीं करना चाहिए इसे मैं यहां पर लिखूंगा कि इसे तब नहीं use करना चाहिए जब आपका time series का data है ठीक हो गया और अगली बात यह कि time series का data इस वज़ा से इसमें नहीं use कर सकते क्योंकि जब आप time का एक factor involve कर देते हैं ना prediction में के एक दिन बाद बताओ दो दिन बाद बताओ तीन दिन बाद बताओ यानि कि seasonality का effect आ जाता है अगर आप छे माँ बाद किसी चीज़ को predict कर रहे हैं और छे माँ बाद गर्मिया हैं ठीक है अभी आप सर्दियों में तो वह data खराब करेगा random fresh की training को लेकिन there are few optimization in random fresh model where you can use these models in time series dataset अब इस algorithm के अंदर अगर आप अच्छी performance लेना जाते हैं क्योंकि इसके hyper parameters ज्याद है इस वज़ा से user को ज्यादा train होना पड़ेगा इस model को समझने के लिए to get more accuracy तो adaptive boosting का मैंने आपको बता दिया था इसके अंदर हमने क्या देखा जी अभी हम random fresh को देखें अब random fresh सारी बात है साइकिट लेन के थुरू हो जाता है